नमस्कार, ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। अभी मौसम इतना अच्छा चल रहा है ना, पकौड़े खाने का तो मन सभी को होता है। और बैंगन एक ऐसी सब्जी है जिसको हम कम खाना पसंद करते हैं, उसे कैसे बनाएं हमें वही समझ में कभी-कभी तो नहीं आता है, क्योंकि बच्चे तो उसे बिल्कुल खाना नहीं पसंद करते। तो मैंने सोचा आज बनाते इतने बढ़िया से कुरकुरे बैंगन के पकौड़े, जिसे खाकर आपको मज़ा ही आ जाएगा। और ये बहुत ही जल्दी से बन जाते हैं और टेस्टी भी बनते हैं। उसके लिए ना आपको बैंगन ले लेने हैं। देखिए इस तरह से जो ये लंबे वाले बैंगन आते हैं ना, वो ले लेने हैं। और इसे मैंने अच्छे से पानी से वॉश कर लिया है। इसके ऊपर का जो वो ग्रीन वाला डंठल है, पार्ट है, उसे आपको निकाल लेना है और इसे गोल गोल टुकड़ों में काटना है। देख सकते हैं इस तरह से गोल गोल टुकड़ों में से काट लीजिए। और ये सच्ची में अगर बच्चे खाना बैंगन नहीं पसंद करते हैं ना, तो ये तो ज़रूर वो मांग मांग कर खाएंगे। देखिए गोल टुकड़े कट करने के बाद इसके ऊपर नमक डाल देना है और अच्छे से इसे मसलना है। और ये जो टुकड़े हैं ना, आपको ज़्यादा मोटे कट नहीं करने, इस तरह से कट कीजिएगा। और यहाँ पर ये बैंगन को अच्छे से नमक में मैंने मिक्स कर लिया और इसे 10 मिनट तक ऐसे ही रख देंगे। जब तक हम गोल बना लेंगे उसके लिए एक कप बेसन, एक चौथाई कप चावल का आटा, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर और इसी के साथ एक चौथाई चम्मच जीरा डाल रही हूँ मैं, इससे काफ़ी बढ़िया स्वाद आता है। और एक चौथाई चम्मच अजवाइन को इस तरह से हाथों से मसल कर डाल देंगे। अब थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर गोल तैयार करेंगे बेसन का। तो ये जो बैंगन के पकौड़े, इसके लिए जो बेसन का गोल है ना, आपको गाढ़ा तैयार करना है, यानी कि थिक बैटर, एकदम पतला गोल नहीं बनाइएगा, नहीं तो ये जो टुकड़े उस पर ये गोल चिपकेगा नहीं और पकौड़े वैसा स्वाद नहीं देंगे। इसलिए थोड़ा-थोड़ा कर कर पानी डालें, कोई भी बेसन के गुठली नहीं रहनी चाहिए, यानी कि लम्स फ्री आपको बैटर बनाना है। इसलिए थोड़ा-थोड़ा कर कर ही पानी डालें और इसे अच्छे से मिला लीजिए। यहाँ पर बैंगन को ना आपको नमक डालकर अच्छे से मिलाकर 10 से 15 मिनट तक रख देना है। तो यहाँ पर देखिए अच्छे से मैंने मिला लिया, स्वाद अनुसार नमक और एक चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा डाल देंगे और इसे हम फिर से देखिए इस तरह से मिला लेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसे मिला लिया है और ये देखिए गाढ़ा गोल यानी कि थिक बैटर बनकर तैयार है। अब पकौड़े तलने के लिए मैंने पहले से एक गरम तेल करने रख दिया है, क्योंकि जो तेल है ना पकौड़े के लिए काफ़ी अच्छा गरम चाहिए, तो इसे गरम करने रख दीजिए। और यहाँ पर देखिए 10 मिनट हो गए, ये टुकड़े देखिए इस तरह से हो जाएंगे नमक लगाने के बाद। तो इन टुकड़ों पर अच्छे से देखिए गोल को दोनों तरफ से लगा लेना है और गरम तेल में इस तरह से डालते जाना है। तो ये बैंगन के पकौड़े एकदम कुरकुरे और बहुत ही स्वादिष्ट बनाना है। तो सिर्फ दो बातों का ध्यान रखना है। एक तो ये, जब आप बैंगन को गोल गोल काट रहे हैं तो उसे मोटा ना काटें, पतला काटें। और दूसरी बात ये कि जो गोल है बेसन का, उसे आपको गाढ़ा तैयार करना है। अगर पतला तैयार करेंगे ना तो वो टुकड़ों पर चिपकेगा नहीं और पकौड़े का स्वाद अच्छा नहीं आएगा। और देखिए सारे टुकड़े मैंने अच्छे से डाल दिए हैं बेसन के कोट करने के बाद ये, और इसे बस एकदम कुरकुरे हो जाए, एकदम बढ़िया से सुनहरा कलर आ जाए, तब तक इसे फ्राई कर लेना है।
यहाँ पर आप देख सकते हैं सारे पकौड़े अच्छे से कुरकुरे हो गए तो इसे निकाल लीजिए और गर्मा गर्म इसे खाइए केचप या कोई भी स्पाइसी चटनी, खट्टी चटनी के साथ। और इसके साथ ये मिर्ची भी मैंने थोड़ी सी गर्म तेल था तो मैंने फ्राई कर ली है। तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत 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 ही टेस्टी लगते हैं, एकदम कुरकुरे होते हैं। और मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी है। अच्छी लगी इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you for watching.